तो दोस्तों फाइनली भारतीय वायुसेना अपनी अब तक की जिस सबसे बड़ी डील का वेट कर रही थी तो उसको लेकर के अब फ्रांस के अंदर एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी डेवलपमेंट हुई है, जिसके बाद में अब आप सभी लोगों को भी हमारी इस डील को लेकर के एक क्लियर पिक्चर देखने को मिलेगी। तो जैसा कि यहाँ पर भारतीय वायुसेना ने जब 36 राफेल फाइटर जेट खरीदे थे तो ये बात उसी समय तय हो चुकी थी कि जब भारत अपनी MRFA कंपटीशन या फिर MMRC deal के चलते जो 114 और फाइटर जेट को खरीदेगा तो उसमें अब हम राफेल फाइटर जेट को ही खरीदने वाले हैं। लेकिन यहाँ पर इस बात का सबको वेट था कि कब भारत इस डील को फाइनल करेगा। तो देखिए दोस्तों, अगर आप भारतीय वायुसेना को देखते हैं तो भारतीय वायुसेना और साथ में हमारे जो ऑफिशियल्स हैं वे इस बात का वेट कर रहे थे कि कब तक राफेल का F-4 वेरिएंट यहाँ पर बन करके तैयार होगा और कब तक इसका इंडक्शन हो पाएगा। जैसे ही ये अपने इंडक्शन के काफ़ी ज़्यादा पास आएगा तो उसी समय इसके और जो ऑर्डर हैं वे यहाँ पर प्लेस कर दिए जाएंगे, चाहे वे इसके फॉलो ऑन ऑर्डर हो या फिर पूरी MMRC deal को एग्जीक्यूट करते हुए 114 राफेल फाइटर जेट को यहाँ पर खरीदना हो। तो इसी को लेकर के एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी डेवलपमेंट यहाँ पर नोटिस की गई है, जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों आप सभी लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर एक आर्टिकल को देख सकते हैं जहां पर यह बताया गया है कि फ्रांस ने फाइनली अपने राफेल का जो F-4 वेरिएंट है वो यहाँ पर तैयार कर लिया है और न केवल इसको तैयार कर लिया गया है बल्कि इसको फ्रांस की जो वायुसेना है उनको भी यहाँ पर सौंप दिया गया है। तो आप फ्रांसीसी वायुसेना के साथ में राफेल के F-4 वेरिएंट की कुछ इमेजेस देख सकते हैं, जहां पर अब इनकी वायुसेना अपने जो यूज़र ट्रायल्स है उनको जल्द से जल्द कंडक्ट करके इसके ऑर्डर को प्लेस करेगी। तो देखिए दोस्तों, भारतीय वायुसेना भी इसी चीज़ का वेट कर रही थी कि कब तक राफेल का F-4 वेरिएंट यहाँ पर बन करके तैयार होगा। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात तो ये है कि ऐसा नहीं है कि इसके लिए जो इक्विपमेंट्स है उनको एक साथ में तैयार करके एक साथ ही इसके अंदर इंटीग्रेट कर दिया गया हो। पैरेलल में इसके जो अलग-अलग इक्विपमेंट्स है उनको तैयार करके इसके अंदर इंटीग्रेट किया गया है। तो कुल मिलाकर के आप सब कह सकते हैं कि राफेल का जो F-4 वेरिएंट है जो कि शुरुआती कैपेबिलिटीज़ के साथ में आने वाला था तो वो पिछले साल ही अपनी फर्स्ट फ्लाइट को कंडक्ट कर चुका था। इसके बाद में यहाँ पर अगर आप राफेल के F-4 वेरिएंट के कुछ अपग्रेड्स की बात करते हैं तो इसमें आप सबको सबसे पहले तो इसके अंदर जो AESA radar है वो gallium nitrate based AESA radar देखने को मिलेगा, जहां पर जो पावर का कंजप्शन है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम होता है, एफिशिएंसी और ज़्यादा बढ़ जाती है और टारगेट को ट्रैक करने की जो कैपेबिलिटी है वो आप सबको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर क्लियर दिखाई देगी। इसके बाद में यहाँ पर बात करते हैं इसके वेपन्स की, तो वेपन्स में आप सबको ज़्यादा कोई बड़े बदलाव देखने को नहीं मिलेंगे। जो बड़े बदलाव है वे इसके रडार और एवियोनिक्स के अंदर ही आप सबको देखने को मिलेंगे। बाकी यहाँ पर इसके वेपन में इसके अंदर जो माइका एनजी मिसाइल है उसको भी इंटीग्रेट कर दिया जाएगा। तो अब बात कर लेते हैं इसके ऑर्डर को लेकर के। तो देखिए दोस्तों, अगर आप केवल फ्रांस की वायुसेना की ही बात करते हैं तो उन्होंने 24 की संख्या में अपने जो पुराने राफेल fighter jet है जो कि फ्रांस की वायुसेना इस्तेमाल करती थी, तो उनको क्रोएशिया और साथ में ग्रीस जैसे जो कंट्रीज़ है इनको दिया था। तो इसके कारण उनके बेड़े में यहाँ पर जो कमी आई थी तो उसी को पूरा करने के लिए ये लगभग 42 की संख्या में राफेल के F-4 वेरिएंट के जो ऑर्डर है उनको शुरुआत में प्लेस करने वाले हैं। इसके बाद में अगर आप बात करते हैं यूएई और साथ में इंडोनेशिया की, तो यूएई ने 80 की संख्या में इनसे राफेल के F-4 वेरिएंट को खरीदा है। इंडोनेशिया ने भी लगभग 42 की संख्या में जो F-4 वेरिएंट है उसकी पहले से डील फाइनल कर ली है। तो अब भारत को यहाँ पर देखना है कि हम असेंबली के साथ में कितने संख्या में अब राफेल fighter jet को अपनी वायुसेना के लिए खरीदते हैं, क्योंकि अगर बात की जाए इन फाइटर जेट की कॉस्ट की तो ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली फाइटर जेट है, जिसके चलते यहाँ पर भारत को ये भी देखना होगा कि हम कितनी ज़्यादा संख्या में या फिर कितनी कम संख्या में इन फाइटर जेट को अपनी वायुसेना और साथ में नौसेना के लिए यहाँ पर खरीद सकते हैं, क्योंकि हमारी नौसेना भी 26 राफेल fighter jet के साथ में जाने के लिए तैयार है और हमारी वायुसेना भी लगभग 114 fighter jet को यहाँ पर खरीद सकती है। बाकी हमारे जो खुद के प्लेटफॉर्म है वो भी जल्द ही आने वाले हैं, जिसके चलते यहाँ पर अगर आप तेजस MK2 को ही देखते हैं तो यहाँ पर ये प्लान है कि अगर 114 राफेल fighter jet को खरीदा जाएगा तो उससे लगभग दोगुने की संख्या में जो तेजस MK2 fighter jet है उसको भी हमारी वायुसेना के द्वारा ऑपरेट किया जाएगा। इसके बाद में जो राफेल F-4 वेरिएंट है तो इसको अपग्रेड करने में जो फ्रांस की दसोल्ट कंपनी है तो उनके द्वारा लगभग 2 बिलियन यूएस डॉलर तक का जो अमाउंट है वो यहाँ पर इन्वेस्ट किया गया है, जिसके चलते डेफिनेटली जो शुरुआती कॉस्ट है वो आप सबको इन फाइटर जेट की थोड़ी सी ज़्यादा दिखाई देगी। बाकी यहाँ पर ये कॉस्ट को कम भी कर सकते हैं क्योंकि इनके पास पहले से काफ़ी ज़्यादा बड़े ऑर्डर यहाँ पर पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो अगर भारत के द्वारा इनको बड़े नंबर में खरीदा जाता है तो इससे हमको प्रोडक्शन लाइन, टीओटी और साथ में जेट इंजन की जो टेक्नोलॉजी है वो यहाँ पर मिल सकती है। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।